हेलो बच्चों, जेईई मेन 2024 का क्वेश्चन है ये, नाइन्थ अप्रैल फर्स्ट शिफ्ट का। The volume of an ideal gas, जिसमें गामा दिया हुआ हमें, गामा मतलब Poisson's ratio, that is C P by C P upon C V का रेशियो हमें 1.5 दिया हुआ है, is changed adiabatically from 5 litre to 4 litres. The ratio of initial pressure to final pressure, ठीक है, बोला वॉल्यूम चेंज होगा adiabatically, adiabatically चेंज होगा 4 टू 5, तो पूछा इनिशियल और फाइनल, अ, प्रेशर का रेशियो क्या होगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर ना प्रेशर और वॉल्यूम के बीच में रिलेशन अपने को देखना पड़ेगा। तो एडियाबैटिक प्रोसेस में है ना, एडियाबैटिक जो प्रोसेस होता है बच्चों, इस प्रोसेस में प्रेशर और वॉल्यूम के बीच में जो रिलेशन होता है ना, वो होता है P into V to the power gamma is equal to constant, ये रिलेशन होता है, ठीक है। तो प्रेशर यहाँ पे मान लीजिए इनिशियल पी वन है, इनिशियल वॉल्यूम वी वन है, पावर यहाँ पे 1.5, फाइनल प्रेशर पी टू है, फाइनल वॉल्यूम वी टू है और पावर 1.5 क्योंकि एडियाबैटिक है, और 1.5 यहाँ पर है, मतलब मोनोटॉमिक, अ, मोनोटॉमिक नहीं बोल सकते हैं इसको, है ना, गामा दिया हुआ सीधे। तो अब यहाँ पर क्या होगा कि अगर हम लोग P one upon P two लिखते हैं तो इधर में क्या हो जाएगा, V two upon V one, ठीक है, दोनों का पावर सेम है तो हम ओवरऑल का पावर 1.5 कर सकते हैं, और वी टू कितना है, 4 है, और ये वी वन कितना है, 5 है, क्योंकि 5 से 4 गया वॉल्यूम, और इसको हम थ्री बाई टू लिख सकते हैं, ठीक है ना, थ्री बाई टू लिख सकते हैं। तो अब इसको थोड़ा हम सिंप्लीफाई कर लेते हैं, four by five into root over four by five, ऐसे हम, हम लोग इसको लिख सकते हैं। देखिए इस तरीके से, तो इस तरीके से लिखो तो वापस दोनों को मल्टीप्लाई करने के बाद यही आएगा, ठीक है, पावर थ्री बाई टू ही आएगा। तो यहाँ से ये फोर बाई फाइव तो ठीक है हो गया, बट ये फोर का जो स्क्वायर रूट है ना, फोर का, वो क्या निकलेगा, टू, तो टू आएगा तो हम लोग क्या लिखेंगे, फोर इंटू टू एट, तो eight upon five root five, ठीक है। तो यहाँ से हम लोग को P one upon P two is equal to eight by five root five, ठीक है, eight by five root five, that is option number two is the right answer.